हेलो ऑल, सबका स्वागत है अपने चैनल पे। तो DRDO CEPTAM-10 का एक अपडेट आया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, जिसमें डीआरडीओ ने लगभग 2300 प्लस एप्लीकेशंस को रिजेक्ट किया है। तो अभी इंपॉर्टेंट क्या है कि रिजेक्शन आपका क्यों हुआ है ये हम चेक करेंगे। सेकंड, आपका उसका नाम है कि नहीं, वो लिस्ट में आपका नाम है कि नहीं ये हम चेक करेंगे। और थर्ड, अगर आपका नाम है तो उसको कैसे हम रेक्टिफाई करेंगे, कैसे उनको अपने को बताना है कि मतलब इधर पॉसिबल ही नहीं है मेरा नाम आना, क्योंकि आपने अगर प्रॉपरली फॉर्म भरोगा तो फिर नाम आएगा ही नहीं, राइट। तो सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कशन हम करने वाले इस वीडियो में। ओके, तो ये जो पीडीएफ है इसका लिंक मैं आपको बाद में दे दूंगा कमेंट सेक्शन पे। अभी ध्यान से सुनना है क्या हुआ है, ठीक है। तो ये आपका एप्लीकेशन नंबर है, इधर आपके नाम आएगा, ठीक है, बाकी सब चीज़ें हैं, डेट ऑफ बर्थ है, पोस्ट कोड, किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, और रीज़न कि रीज़न क्या है कि आपको आपका एप्लीकेशन क्यों रिजेक्ट किया उन्होंने, वो रीज़न दिया है, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, एक डेडलाइन दी है ट्वेंटी अक्टूबर, उससे पहले अपने को उसको मेल करना है डीआरडीओ को, help desk at the rate septem dot com, ठीक है, जिसमें आपको जो मेल का सब्जेक्ट है वो रखना है चैलेंज अगेंस्ट रिजेक्टेड एप्लीकेशन, और आपको उधर रीज़न लिखना है कि क्यों आपको लगता है कि मेरा एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होना चाहिए था और वो वैलिड है, ठीक है। अभी जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल अगर मैं लूँ, ठीक है, ए गणेश इसका नाम है, इसका एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ है, तो इसका जो रिमार्क है वो क्या उन्होंने दिया है कि इससे क्या, इसने क्या किया था, बेसिकली दो फॉर्म भरे थे, ठीक है, तो उसमें से एक फॉर्म रिजेक्ट किया है, लेकिन एक फॉर्म जो है जिसका एप्लीकेशन नंबर ये है वो एक्सेप्ट किया है, तो वो आपको चेक करना है। अभी ये वाला केस जो है, अगर आपने मल्टीपल फॉर्म भरे होंगे तो इस केस के लिए डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अभी सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है, ये जो नंबर है 138, इसमें क्या है, जो अमित है उसने क्या किया, तो as per your application form your data और फोटो आर इरिलेवेंट. तो फोटो जो है एक तो क्लियर नहीं हो सकता, ये हो सकता है, या बैकग्राउंड वाइट नहीं होगा, या मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है फोटो के साथ, तो ये चीज़ें हो सकती है। अगर अभी आपको ये रिमार्क मिला है और आपको लगता है कि आपने फोटो जो है वो एज पर डीआरडीओ गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग आपने अपलोड किया है, तो फिर आप उसको चैलेंज कर सकते हो, आप बता सकते हो। और जो अटैचमेंट होता है ईमेल में हम अटैच करते हैं ना, तो उधर आपको क्या करना है, जो फोटो है आपका वो अटैच करके देना है उनको, ठीक है, और बताना है कि यही फोटो मैंने अपलोड किया था और ये फोटो प्रॉपर है, तो फिर प्लीज़ उसको जल्दी से रेक्टिफाई कीजिए और मेरा नाम जो है इस लिस्ट से हटाइए, राइट। सेकंड, इसमें क्या हो सकता है, जो आपका डेटा है, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा है, एक बार वेरीफाई करो कि क्या गलती हुई है कि नहीं, ठीक है। कोई फील्ड में आपने रॉन्ग इन्फॉर्मेशन भर दिया, या कॉलेज का नाम अलग हो गया, या कुछ भी, मतलब परसेंटेज आपका गलत है, या, अ, जो अभी कैंडिडेट मिस्टेक क्या करते हैं, जो फ्रॉम डेट टू डेट रहता है, जो आपके क्वालिफिकेशन है, जैसे कि डिप्लोमा हो गया जिसका क्वालिफिकेशन क्या है, तो वो भी गड़बड़ कर देते हैं, ठीक है। तो एक एक चीज़ प्रॉपरली वेरीफाई करो और फिर अगर कुछ आपको एरर मिलता है तो फिर कुछ नहीं कर सकते, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट ही हो जाएगा, ओके, और फिर आपको अलग एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना पड़ेगा क्योंकि इधर अभी ऑप्शन नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं सब ये डेटा प्रॉपरली भरा है और फिर भी मेरा लिस्ट में नाम है तो उनको मेल करना है, जैसे मैंने पहले बताया। ओके, तो दो ही केसेस है, एक तो आपका फोटो रॉन्ग है, नहीं तो डेटा रॉन्ग है, नहीं तो फिर आपने अगर दूसरा दो एप्लीकेशन भरे हैं तो आपका दूसरा एप्लीकेशन नंबर सीक्वेंस उन्होंने दिया है तो वो टेंशन लेने की बात नहीं है। और ये था क्विक अपडेट डीआरडीओ के रिलेटेड। और जो भी सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं तो अपना सक्सेस पैक जो है वो आ गया है। अभी तक कंसिस्टेंटली इतने पीएसयूज में और सेंट्रल गवर्नमेंट में हमने सिलेक्शन दिए हैं, तो अभी टारगेट है डीआरडीओ का। तो अगर आप सीरियस हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप सक्सेस पैक का जो लिंक है वो देख सकते हो और पूरा वीडियो भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ भी अगर क्वेरी, कुछ भी डाउट हुआ तो नीचे कमेंट करना है। और अभी रिजेक्शन का लिस्ट आ गया है, तो जैसे अपना एग्जाम है और फेज वाइज स्ट्रैटेजी चल रहा है वो आपको कंपलसरी फॉलो करना है क्योंकि जल्दी इसका एग्जाम आ जाएगा। All the best.